बच्चों, अब हम जनसंख्या की अगली विशेषता साक्षरता पर चर्चा करते हैं। अभी हमने देखा आयु संगठन, इसके बाद लिंगानुपात पर हमने बात की। अब हम बात करते हैं साक्षरता। तो भाई आ, किसी देश की साक्षरता का प्रतिशत कितना है या आ, उसमें वृद्धि हो रही है और या फिर कमी हो रही है, इस बात का अध्ययन तो बहुत आवश्यक हो जाता है। और क्यों आवश्यक हो जाता है? क्योंकि एक सभ्य और शिक्षित समाज ही जो है वो एक विकसित देश का निर्माण करता है, या हम कहें कि देश के विकास में अपनी सहभागिता को सुनिश्चित करता है। तो सबसे पहले हम देखें कि साक्षरता है क्या। हम आ, ऐसे कौन से व्यक्ति हैं जिन्हें हम कहेंगे कि ये साक्षर है? तो हमारे भारत की जनगणना में साक्षरता की परिभाषा जो है वो कुछ इस प्रकार दी गई है। सात वर्ष या उससे अधिक उम्र के जो व्यक्ति हैं, जो किसी भी साधारण भाषा में, किसी भी एक भाषा में एक साधारण समझ के साथ पढ़, लिख और आ, किसी संदेश को समझ सकते हैं, उन्हें हम ऐसे व्यक्तियों को साक्षर कहते हैं। अब साक्षरता का महत्व जैसे हमने बताया कि अगर कोई देश के नागरिक या कोई समाज जो है जितना शिक्षित होगा वो उतना ही जो नई नई तकनीक है या प्रौद्योगिकी है ये सबको अप्लाई करेगा और वो देश जो है वो उतना ही विकसित होगा। आप कल्पना कीजिए ना, अभी हमने अपने साइंस और टेक्नोलॉजी को इतना ज़्यादा विकसित कर लिया है और इसी का परिणाम है कि आप एक स्मार्टफोन में घर बैठे-बैठे एक दूसरे देश या दूसरे शहर में बैठे अपने किसी परिचित से ठीक उसी प्रकार बात कर सकते हैं मानो आप आमने-सामने बैठे हों। तो आ, ऐसी कोई बीमारी नहीं है जिसका इलाज जो है वो अब संभव नहीं हो पाया है। हम अब चांद पर जा रहे हैं, तो ये किस कारण है? क्या अगर हम अशिक्षित होते या अयोग्य होते तो हम अपनी तकनीक को इतना बढ़ा पाते? बिल्कुल नहीं। हम अपनी तकनीक या प्रौद्योगिकी को जो इतना विकसित कर पा रहे हैं वो सिर्फ और सिर्फ हमारी शिक्षा की वजह से है। तो साक्षरता या किसी देश के व्यक्तियों का साक्षर होना उस देश के लिए कितना महत्वपूर्ण है या उस देश के विकास में उसकी कितनी सहभागिता हो सकती है, इस बात को आप इस चीज़ से बहुत अच्छी तरह से समझ गए होंगे।
तो आइए हम देखते हैं कि वर्तमान में जनगणना 2011 के अनुसार भारत की जो साक्षरता का प्रतिशत है वो 74.04 परसेंट है। और यदि हम जनगणना के आंकड़ों पर एक नज़र डालें तो हम देखेंगे कि स्वतंत्रता के बाद से हुई जो पहली जनगणना थी, तब साक्षरता का प्रतिशत जो था वो मात्र 18 प्रतिशत था। और जो स्वतंत्रता के बाद सिर्फ़ 18 प्रतिशत था, वो वर्तमान जनगणना तक पिछली जनगणना जो 2011 हुई, उसमें 74 परसेंट पहुँच गया है। तो हम समझ सकते हैं कि हम साक्षरता के हिसाब से भी आ, कितना विकास कर रहे हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि 10 वर्षों के ही दौरान मतलब 2011 से पहले जो जनगणना हुई थी 2001 में, तब 64.84 परसेंट था हमारी साक्षरता का प्रतिशत और 2011 में वही 74.04 परसेंट हो गया। अब ये जो साक्षरता है वो हमारे व्यक्तियों की कुल साक्षरता है, लेकिन अब हम इसमें भी पुरुषों में साक्षरता और महिलाओं में साक्षरता की बात करें तो इसमें भी देखेंगे, जैसे लिंगानुपात की स्थिति हमने देखी थी कि भाई समाज में पुरुषों की जो अपेक्षा है वो महिलाओं की स्थिति जो है चिंतनीय है, बहुत कमज़ोर स्थिति में है। आ, वैसे ही ठीक उसी प्रकार हम देखेंगे कि पुरुष साक्षरता की अपेक्षा महिला साक्षरता भी हमें बहुत कम देखने को मिलती है। जहां पुरुषों में ये 82.14 परसेंट है हमारे भारत में, वहीं महिलाओं में मात्र 65.46 परसेंट जो है साक्षरता का प्रतिशत मिलता है। और ये तो होगी देश की बात कि पूरे भारत देश में कुल सेवेंटी फोर परसेंट जितनी साक्षर जनसंख्या है, तो उस चौहत्तर प्रतिशत जनसंख्या में कितनी आ, महिलाएं हैं तो और कितने पुरुष साक्षर हैं। अब यदि हम भारत के भी अलग-अलग राज्यों में बात करें तो इसमें भी हमें स्थानिक भिन्नता देखने को मिलती है। मतलब जो राज्य जितने विकसित हैं वहाँ पर हमें साक्षरता का प्रतिशत अधिक मिलेगा और विशेषकर ऐसे राज्य जहाँ पर महिलाओं की स्थिति बहुत अच्छी है वहाँ पर तो हमें साक्षरता का प्रतिशत जो है वो अधिक देखने को मिलता है। जैसे कि हम बात कर लें केरल में 93.93 परसेंट, मिजोरम में हम देखें तो 91.58 परसेंट, त्रिपुरा की बात करें तो 87.75 परसेंट। ये ऐसे राज्य हैं जहां पर जो साक्षरता का प्रतिशत है वो हमारे राष्ट्रीय औसत से अधिक है।
और इसके साथ ही साथ हम देखें, जैसे बिहार है, यहाँ साक्षरता sixty three point eight two percent, Rajasthan sixty seven percent, Jharkhand sixty seven point six five percent. तो जहाँ पर वो तीन राज्य जो हैं वो राष्ट्रीय औसत से अधिक प्रतिशत वाले थे, वहीं हम ये जब तीन राज्यों की बात करते हैं तो ये कुछ ऐसे राज्य हैं जहाँ पर साक्षरता का जो प्रतिशत है वो राष्ट्रीय औसत से भी कम देखने को मिलता है। बच्चों, हम, हमने जनसंख्या की इतनी सारी विशेषताओं पर चर्चा की, आ, फिर जनसंख्या वृद्धि हो, साक्षरता है, आ, लिंगानुपात पर हमने बात की, आयु संरचना के विषय पर बात की, और हम ये कह रहे हैं कि किसी स्थान की जो जनसंख्या, इसकी जो विशेषताएं हैं, जैसे उच्च साक्षरता है, वहाँ के लोगों का स्वास्थ्य स्तर जो है वो बहुत अच्छा है, वहाँ महिलाओं की स्थिति बहुत अच्छी है, तो हम कह रहे हैं कि वो एक, वो देश जो है वो विकास की एक अच्छी दिशा को पकड़ लेता है। तो जब हम विकास की बात कर रहे हैं तो आइए अब चर्चा करते हैं मानव विकास पर। बच्चों, जब हम मानव विकास पर बात करेंगे तो इससे पहले हम समझ लेते हैं कि विकास से हमारा तात्पर्य क्या होगा। 1990 के दशक के पहले की यदि हम बात करें तो हम देखते थे कि तब जो विकास की समझ थी या विकास से तात्पर्य हम कह सकते थे वृद्धि से ही था। जैसे एक छोटे एग्जाम्पल से मैं आपको समझाती हूँ। अगर किसी स्थान की, चाहे वो कोई देश हो सकता है या कोई राज्य हो सकता है, कोई भी स्थान विशेष, अगर वहाँ की जनसंख्या में वृद्धि हो रही है तो क्या हम उसे विकास कह सकते हैं? या वो देश या राज्य जो है वहाँ पर नगरीकरण और औद्योगिकरण बहुत तेजी से बढ़ रहा है, तो क्या इसी से हम विकास कहेंगे कि उस क्षेत्र विशेष का जो है वो विकास हो रहा है? बिल्कुल नहीं। हम ऐसा कैसे कह सकते हैं? जनसंख्या बढ़ी जा रही है। मान लो पहले किसी स्थान की जनसंख्या जो थी वो 10 लाख थी और अगले ही साल बढ़कर वो 20 लाख हो गई, दुगनी वृद्धि हो गई। और नगरीकरण हम कह रहे हैं वो भी बहुत तेजी से बढ़ रहा है। मान लो पहले कहीं पर सिर्फ नगरीय जनसंख्या 10% थी, वो बढ़कर 40% हो गई। लेकिन इससे हम विकास को नहीं आकलन कर सकते, विकास का आकलन हम इससे नहीं कर सकते। और वो इसलिए कि जनसंख्या तो बढ़ गई, नगरीकरण तो बढ़ गया, लेकिन ये देखना भी तो आवश्यक होगा कि वहाँ लोगों की आय कितनी है, उनका जीवन स्तर कैसा है, कितने लोग जो हैं उनको खाद्यान्न आपूर्ति हो पा रही है, कितने लोगों को रहने के लिए छत मिल पा रही है। जनसंख्या तो बढ़ गई, लेकिन पता चल रहा है कि वहाँ की थर्टी परसेंट जनसंख्या जो है उनके पास ना रहने के लिए छत है, घर है और ना ही खाने के लिए दो टाइम का भोजन। तो क्या वो विकास हो सकता है? बिल्कुल नहीं।
हम इसे वृद्धि ज़रूर कह सकते हैं कि जनसंख्या में वृद्धि हुई है, लेकिन वो विकास नहीं हुआ है। नगरीकरण तो हमने बढ़ा लिया, बहुत तेज़ी से गांव की जो जनसंख्या थी उसको डाइवर्ट कर लिया नगरों की तरफ, बहुत तेज़ी से नगरीकरण हो रहा है, औद्योगिकरण हो रहा है, लेकिन वहाँ जो आय है उसमें बहुत अधिक असमानता है। जो अमीर हैं वो अमीर ही हैं और जो गरीब हैं उनके पास दो वक्त के भोजन के लाले पड़े हैं। तो ये, ये कैसे विकास होगा? फिर हम यहाँ पर भी कह सकते हैं कि नगरीकरण में वृद्धि तो हो रही है, लेकिन वहाँ विकास नहीं हो रहा है। चूँकि बहुत सारे लोग हैं जिनका आय बहुत कम है, जिनकी आय बहुत कम है, उसके कारण उनका जीवन स्तर भी निम्न होगा, तो वो ना उचित स्वास्थ्य सुविधाएं ले पा रहे हैं और ना ही शिक्षा का लाभ उठा पा रहे हैं। तो फिर वो कैसे विकास होगा? फिर तो हम इसे सिर्फ कहेंगे कि नगरीकरण में वृद्धि हो रही है, जनसंख्या में वृद्धि हो रही है या औद्योगिकरण में वृद्धि हो रही है। तो जब हम 1990 के दशक के पहले की बात करें तो विकास का जो तात्पर्य था वो वृद्धि से ही लगाया जाता था, लेकिन 1990 के दशक के बाद ये महसूस किया जाने लगा कि हम हर वृद्धि को विकास नहीं कह सकते। विकास जो है वो एक गुणात्मक पहलू है। हम उसी कंडीशन में विकास कह सकते हैं जब किसी देश की जनसंख्या जो जितनी भी देश की जनसंख्या है सभी लोगों को वहाँ पर उचित शिक्षा मिल पाए, उचित स्वास्थ्य सुविधाएं जो हैं वो मिल पाए और सभी का जीवन स्तर उच्च हो, सभी में आय की आय का जो वितरण है वो समान रूप से हो, तभी वो देश जो है वो विकास की दिशा में आगे बढ़ सकता है। तो आइए इस पे हम बात करें कि सबसे पहले इस ओर ध्यान किसका गया। तो पाकिस्तान के अर्थशास्त्री थे महबूब उल हक और हमारे भारत के अर्थशास्त्री डॉक्टर अमर्त्य सेन। इस नाम से भी आप बहुत अच्छी तरह से परिचित होंगे। हम कह सकते हैं कि ये दोनों एक बेस्ट फ्रेंड थे और इस नाम से तो आप बहुत अच्छे से परिचित होंगे, क्योंकि हमें पता है कि हमारे अर्थशास्त्री जो अमर्त्य सेन की हम बात कर रहे हैं वो एक नोबेल पुरस्कार विजेता भी रहे हैं। तो इनका ध्यान जो है वो पहली बार गया और उन्होंने कहा कि विकास में जो जब हम मानव विकास की बात कर रहे हैं तो महबूब उल हक ने उसमें एक ऑप्शन या विकल्प और जोड़ा जिसमें उन्होंने कहा कि लोगों लोग जो है वो अच्छी तरह से जीवन यापन कर रहे हैं और इस जीवन यापन के लिए, जीवन जीने के लिए उनके विकल्पों में वृद्धि होनी चाहिए। सिर्फ आय में वृद्धि होने से ही काम नहीं चलेगा। और विकल्पों में वृद्धि ऐसे कि मान लो कि आ, आ, कोई एक व्यक्ति है जो आय तो ठीक है, आय है उसके पास, लेकिन उसके पास विकल्प ही नहीं है, वो बहुत उच्च शिक्षा प्राप्त करना चाह रहा है लेकिन उसके पास विकल्प नहीं है। अगर क्रय शक्ति है तो उसके पास उच्च शिक्षा के बेहतर विकल्प नहीं मिल पा रहे हैं, तो फिर क्या मतलब। और दूसरी जगह हम ये देखेंगे कि उसके पास विकल्प तो बहुत सारे हैं लेकिन उनकी आय ही नहीं है, उसकी क्रय शक्ति ही नहीं है कि वो उच्च शिक्षा को प्राप्त कर पाए या एक बेहतर स्वास्थ्य सुविधा को ले पाए, तो भी हम उसे विकास नहीं कह सकते। तो इस दिशा में डॉक्टर महबूब उल हक और डॉक्टर अमर्त्य सेन का काम जो था वो सराहनीय था, जिसमें महबूब उल हक ने विकल्पों में वृद्धि की बात की और डॉक्टर अमर्त्य सेन ने कहा कि इसके साथ ही साथ स्वतंत्रता में वृद्धि होनी चाहिए, मतलब परतंत्रता में कमी, दूसरों पर निर्भरता में भी कमी होनी चाहिए। मान लो कि हम बात कर रहे हैं कि आ, हमें आय में आ, समान आय का वितरण होना चाहिए या शिक्षा के समान अवसर होने चाहिए या दिए जा रहे हैं। एक समाज में हम महिला की स्थिति की ही बात कर रहे हैं, लेकिन विकल्प तो हमने उन्हें बहुत सारे दे दिए कि उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए बेहतर विकल्प हैं, विकल्पों में वृद्धि करके स्वास्थ्य से संबंधित बेहतर विकल्प हमने प्रदान कर दिए, लेकिन हमने उन्हें स्वतंत्रता नहीं दी कि वो अपने मनपसंद स्थान पर रोजगार या नौकरी जो है वो कर पाए, या शिक्षा अपने पसंद के जो शिक्षण संस्थान है वहाँ पर वो उचित शिक्षा ले पाए, तो फिर वो विकल्पों में वृद्धि के कोई मायने नहीं रह जाते। इसलिए डॉक्टर अमर्त्य सेन ने इस बात को भी इसमें ऐड किया कि विकल्पों में वृद्धि होने के साथ-साथ उन विकल्पों को चुनने की स्वतंत्रता भी होनी चाहिए किसी देश के नागरिक में। तो इस मानव विकास की बात को ही रखकर ये कहा गया कि शिक्षा और साथ ही साथ आय का अधिक से अधिक समान वितरण, बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएं और इसके साथ ही जो है किसी भी समाज या देश में महिलाओं का ज़्यादा से ज़्यादा सशक्तिकरण होना चाहिए और उन्हें आर्थिक विकास से जोड़ा जाना चाहिए। तो इसी स्तर पर जो संयुक्त राष्ट्र परिषद है उन्होंने बात कही कि तीन जो मापक हैं मानव विकास के वो रखे गए। पहला था आपका शिक्षा, लोगों को बेहतर शिक्षा जो है वो प्रदान की जानी चाहिए, साक्षरता दर में अधिक से अधिक जो है वो वृद्धि की जानी चाहिए। और ये देखा गया कि जहाँ पर लोग जितने भी शिक्षित होंगे वो एक मानव विकास के मापन का महत्वपूर्ण पहलू होगा।
और उसके साथ ही साथ दूसरा था स्वास्थ्य, मतलब देश के प्रत्येक नागरिक को जो है वो बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएं उपलब्ध होनी चाहिए, उसके लिए उनके पास बेहतर विकल्प होने चाहिए कि वो अधिक से अधिक इन स्वास्थ्य सुविधाओं का लाभ उठा पाए। और तीसरा था आय, या हम इसे ही क्रय शक्ति कह सकते हैं। मतलब शिक्षा के बेहतर विकल्प हैं, स्वास्थ्य के लिए बेहतर विकल्प हैं, लेकिन आपकी आय ही उतनी नहीं है कि आप उस शिक्षा का लाभ उठा पाएँ या स्वास्थ्य सुविधाओं का लाभ उठा पाएँ। तो आय जो है वो आपके जीवन स्तर को निर्धारित करती है। तो साथ में तीसरा जो मापक था वो ये भी कहा गया कि सभी लोगों में आय का अधिक से अधिक समान वितरण होना चाहिए। आय का जो असमान वितरण है वो किसी भी देश में गरीबी का एक महत्वपूर्ण कारण है। और दूसरे दूसरी बात, वहाँ लोगों के जीवन जीवन स्तर, निम्न जीवन स्तर का भी एक प्रमुख कारण है। तो इन तीनों पर बात की गई और इन सब का जो मेजरमेंट या मापन हम कह सकते हैं अमेरिकी डॉलर में किया जाता है। तो हम देखते हैं जब हम भारत की बात कर रहे हैं तो मानव विकास में जो भारत की रैंकिंग है, स्थान जो है वो आपका एक सौ तीसवां है। और यदि हम कहें कि मानव विकास में पहला स्थान जो है वो नॉर्वे का है। और आपको पता होना चाहिए कि नॉर्वे जो है वो प्रारंभ से ही, जब से ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स का मेजरमेंट किया जा रहा है, मापन किया जा रहा है, तब से या प्रारंभ से ही वो पहले स्थान पर रहा है नॉर्वे देश। उच्चतम स्कोर होता है नॉर्वे का। तो एक सौ तीसवां स्थान है भारत का। और हम देखेंगे कि किसी भी देश में जो नागरिकों की जीवन प्रत्याशा है, मतलब जन्म से लेकर उनके संभावित जीवन जीने की जो आयु होती है, वो भी इसका एक महत्वपूर्ण पहलू है मानव विकास का। और ये हमारे भारत में एक औसत जो आयु है लोगों की वो सिक्सटी एट ईयर्स है, अड़सठ वर्ष है। और वहीं नॉर्वे में हम देखेंगे जिसका पहला स्थान है एच डी आई में, वहाँ पर लोगों की औसत जीवन प्रत्याशा, मतलब जीवन जीने की जो संभावित आयु है वो लगभग 81.64 या लगभग बयासी वर्ष जो है औसत जीवन प्रत्याशा मिलती है। इसके बाद हम देखते हैं शिक्षा। तो भारत में जो औसत एक वयस्क व्यक्ति है उसके शाला में जाने के या शिक्षा प्राप्त करने के हम कहें कि एक औसत दिनों की जो संख्या है वो पाँच दशमलव चार है और वहीं हम नॉर्वे में देखेंगे तो ये बारह दशमलव छः चार है। और यदि हम आय की बात करें तो देखेंगे कि भारत में प्रति व्यक्ति सालाना जो आय है नागरिकों की, वो अमेरिकी डॉलर में पाँच हज़ार चार सौ संतानवे डॉलर है, five four nine seven dollar. और नॉर्वे में एक प्रति व्यक्ति सालाना जो आय है वो है आपकी चौंसठ हज़ार नौ सौ बयानवे, six four nine nine two dollar. तो हम देख रहे हैं कि चाहे वो औसत जीवन प्रत्याशा की बात की जाए या फिर शिक्षा की बात की जाए या फिर प्रति व्यक्ति आय के संदर्भ में हम बात करें तो सभी स्थिति में नॉर्वे जो है वो हमसे बहुत अधिक बेहतर स्थिति में है और इसीलिए वो पहले रैंकिंग पर है और हम 130वें पायदान पर हैं। इसके अलावा भी मानव विकास को मापने के और भी तरीके हैं, जैसे साक्षरता है, जन्म दर है, मृत्यु दर है, कुपोषण की स्थिति है, इन सब के द्वारा भी मानव विकास का मापन किया जाता है। बच्चों, अब हम बात करते हैं जनसंख्या और गरीबी पर। आ, बहुत सारे लोगों का ये मानना है कि जनसंख्या अधिक होती है, जहाँ पर भी जनसंख्या अधिक होगी वहाँ पर लोगों में गरीबी जो है वो अधिक देखने को मिलेगी। और कारण ये है कि संसाधन सीमित हैं, अधिक जनसंख्या हो जाएगी तो सभी के लिए संसाधन जो है वो उपलब्ध नहीं हो पाएंगे और इसका परिणाम ये होगा कि वहाँ की जनसंख्या में गरीबी आएगी। और अगर जनसंख्या कम है, कहीं किसी स्थान पर कम लोग निवास कर रहे हैं और सीमित संसाधन है, तो वो सीमित संसाधन उतने लोगों के लिए पर्याप्त होते हैं और वो आराम से जीवन यापन कर पाएंगे। लेकिन ये बात कहने में जितनी सहज और सरल लग रही है, ये उतनी सहज और सरल और सीधी बात है नहीं। और कारण ये है कि इसके तीन पक्ष या तीन पहलू हैं। तो वो कौन-कौन से हैं तीन पहलू? पहली बात तो कोई भी आ, किसी भी स्थान पर जो संसाधन है वो सीमित नहीं होते, है ना। संसाधन सीमित नहीं होते, उनका उत्पादन जो है वो सीमित नहीं होता, वो डिपेंड करता है वहाँ पर तकनीक की उपलब्धता पर। वो कैसे? यदि हम प्राचीन समय में चले जाएं तो हम देखते थे कि तब ताप या ऊर्जा का जो प्रमुख सोर्स था वो लकड़ी था और उस लकड़ी से ही लोग जो हैं वो आग जलाकर ऊर्जा उत्पन्न करते थे, ताप उत्पन्न करते थे और उसे अलग-अलग प्रयोग में लेकर आते थे।
ठीक है, तब जनसंख्या भी सीमित थी, लेकिन जैसे जैसे हम विकास की तरफ आगे बढ़ते गए तो हमारे पास ऊर्जा के या ताप के और भी बहुत बहुत सारे विकल्प जो हैं वो आ गए। जैसे आ, हमने खोज कर ली कोयले की, पेट्रोलियम की, प्राकृतिक गैस की, और अब क्या देख रहे हैं हम कि हमारे पास ऊर्जा या ताप के आ, बहुत सारे संसाधन जो हैं वो हमारे सामने उपस्थित हैं। लेकिन इन संसाधनों को हमने कैसे ढूंढा? इन संसाधनों का जो प्रयोग करना सीखा हमने अपनी तकनीक का विकास करके, तकनीकी के प्रयोग के द्वारा। तो आ, पहली बात यही, या इसका पहला जो महत्वपूर्ण पहलू ये है कि <clears throat> संसाधन जो है वो सीमित नहीं है, आ, वो डिपेंड कर रहे हैं कि किस स्थान पर कितनी तकनीक जो है वो उपस्थित है, और जितनी तकनीक का आप प्रयोग करते हैं उतनी ही अधिक मात्रा में आप संसाधनों का प्रयोग कर सकते हैं। दूसरा इसका महत्वपूर्ण पहलू जो है वो तकनीक का जो प्रयोग है वो निर्भर करता है वहाँ पर काम करने वाले लोगों की जनसंख्या पर। मतलब जहाँ पर जनसंख्या कम है तो जनसंख्या कम है तो वहाँ पर काम करने वाले लोग भी सीमित हो जाएंगे, चाहे वो कारखाने में हो या खेत में हो या विभिन्न कार्यालयों में कार्य करने के लिए व्यक्तियों की तो आवश्यकता होगी ही, और जब ये व्यक्ति कार्यरत होंगे तभी वो एक तकनीक को ढूंढ पाएंगे। और जहाँ पर हम देखेंगे कि जितने भी और भी विकसित देश या विकासशील देशों की बात करेंगे जहाँ पर की जनसंख्या कम है, जैसे कि एक उदाहरण लेते हैं हम रूस का। रूस एक ऐसा देश है, एक विकसित देश है ये भी, और यहाँ पर जनसंख्या जो है वो बहुत कम है, जनसंख्या वृद्धि की दर बहुत कम हो गई है। और अब यहाँ पर हम देखेंगे कि जो युवा वर्ग है वो बहुत कम संख्या में है और वृद्ध आयु वर्ग की संख्या अधिक हो गई है। तो यहाँ पर जो है वो कार्य करने के लिए अलग-अलग स्थानों में कार्य करने के लिए व्यक्तियों की कमी होने लगी है। तो इस कारण से यहाँ पर जनसंख्या के स्थिरीकरण के लिए शासन के द्वारा अलग-अलग योजनाएं जो है वो बनाई जा रही हैं। तो जनसंख्या वृद्धि से नुकसान नहीं है, या हम कहें कि जनसंख्या के अधिक होने से नुकसान नहीं है। इम्पॉर्टेंट ये बात है कि किसी स्थान में रहने वाली जो जनसंख्या है वो कितनी आ, स्वस्थ है और कुशल है। एक कुशल और स्वस्थ जनसंख्या ही आ, नई नई तकनीकों को ढूंढ पाएगी या उसका आविष्कार कर पाएगी। तो जनसंख्या के अधिक होने के साथ साथ दूसरी बात महत्वपूर्ण ये भी है कि वो स्वस्थ जनसंख्या हो और एक स्किल्ड या कुशल जनसंख्या जो है किसी देश में उपलब्ध होनी चाहिए। और तीसरा इसका महत्वपूर्ण पहलू ये है कि जनसंख्या और गरीबी को जब हम कोरिलेट कर रहे हैं तो जनसंख्या के अधिक होने के कारण गरीबी नहीं होती है या संसाधनों की सीमित उपलब्धता के कारण जो है वो गरीबी नहीं है। गरीबी किसी भी देश में आय के असमान वितरण के कारण होती है। यदि जितनी भी आय किसी देश की है, यदि उसका सभी व्यक्तियों में प्रति व्यक्ति आय उसकी यदि समान रहे या उस आय का सभी नागरिकों में, सभी जनसंख्या में जो है वो समान रूप से उसका वितरण किया जाए तो गरीबी नहीं होगी। समस्या यहीं पर होती है कि जो आय होती है वो सब में असमान रूप से वितरित होती है और जो अमीर लोग होते हैं वो और ज़्यादा अमीर होते जाते हैं और जो गरीब हैं वो और ज़्यादा गरीब होते जाते हैं। और इसीलिए हम देखेंगे कि जितने भी आ, कई ऐसे विकसित विकसित देश भी हैं जहाँ पर गरीब जनसंख्या निवास करती है, ऐसा नहीं है कि वहाँ पर लोग गरीब नहीं हैं। और वो कारण इसके पीछे यही है कि देश बहुत विकसित है, उसकी आय बहुत अधिक है। वहाँ हम ये भी देखेंगे कि वहाँ भी लोगों की प्रति व्यक्ति इनकम जो है पर कैपिटा इनकम या प्रति व्यक्ति आय बहुत अधिक है, लेकिन उसका वितरण जो है वो असमान है। वहाँ भी बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो गरीब हैं, गरीब जनसंख्या वहाँ भी निवास करती है। तो इसके यदि हम जनसंख्या और गरीबी को कोरिलेट करते हैं तो इसके ये तीन महत्वपूर्ण पहलू हैं। तो इसके लिए हमने देखा कि एक तो किसी देश की जनसंख्या अधिक है तो भी जनसंख्या वहाँ पर स्किल्ड होनी चाहिए, स्वस्थ और कुशल जनसंख्या होनी चाहिए। जितनी स्वस्थ और कुशल जनसंख्या होगी वो अपने लिए संसाधनों के बहुत सारे ऑप्शंस जो हैं वो ढूंढ सकती है और उन संसाधनों का जो उपयोग है अपनी तकनीक के प्रयोग के माध्यम से उनका उपयोग कर सकती है। और तीसरी चीज़ कि जितनी भी आय संसाधनों से उस देश को हो रही है उसका सभी में समान रूप से अधिक से अधिक समान रूप से वितरण किया जाना चाहिए। तब ये जो गरीबी है उसका प्रभाव किसी भी देश में जनसंख्या से उसको संबंधित नहीं किया जा सकता या जनसंख्या पर उसका प्रभाव नहीं पड़ेगा। और इसी में हम देखते हैं कि अगर हम विश्व स्तर पर इस समस्या पर नज़र डालें तो हम देखते हैं कि वास्तव में जो अधिक आबादी वाले जो देश हैं, जैसे कि जितने भी विकासशील देश हम कहें, चाहे वो बांग्लादेश हो या भारत हो, तो इन सभी देशों में हम देखेंगे कि यहाँ जो इन विकासशील देशों के अलावा अधिक आबादी वाले विकासशील देशों के अलावा जो विकसित देश हैं, वहाँ भी उनसे तुलना यदि की जाए तो हम देखेंगे कि ऊर्जा के जो जितने भी संसाधन हैं, जो संसाधन हैं, उनका उपयोग वो इन विकासशील देशों की तुलना में बहुत अधिक करते हैं। तो जितने भी जो विकासशील देश हैं, जैसे कि हमने बात की भारत हो गया, नाइजीरिया है या पाकिस्तान है, जहाँ पर हम जब संसाधनों की बात कर रहे हैं और संसाधनों में ऊर्जा के खपत की बात कर रहे हैं, तेल की बात कर रहे हैं, तो हम देखते हैं कि ये सभी जो देश हैं वो जहाँ पर 1000 किलो तेल की खपत करते हैं, वहीं जो जितने भी विकसित देश हैं तो इन विकसित देशों के जो निवासी हैं वो 2000 से लेकर 7000 किलो तक तेल की खपत उनके द्वारा की जाती है या उसका वो उपभोग करते हैं। अब हम भारत की जितनी भी कुल आबादी है, यदि हम संयुक्त राज्य अमेरिका की पूरी आबादी से उसकी तुलना करें या उनके द्वारा खपत की जाने वाली संसाधनों की तुलना करें तो हम देखते हैं कि भारत जो है वो संयुक्त राज्य अमेरिका का केवल एक तिहाई ऊर्जा का उपभोग करता है संयुक्त राज्य अमेरिका की तुलना में, जबकि संयुक्त राज्य अमेरिका की जो आबादी है वो भारत की आबादी का केवल एक चौथाई हिस्सा ही वहाँ पर जनसंख्या हमें देखने को मिलती है। तो और वहाँ पर भी जितना उपभोग, जितनी अधिक मात्रा में ये ऊर्जा की खपत संयुक्त राज्य अमेरिका के लोगों के द्वारा की जा रही है, वो भी वहाँ पर हम देखेंगे कि असमान रूप से की जाती है। मतलब सभी लोगों के द्वारा एक समान रूप से ऊर्जा की खपत वहाँ पर भी नहीं की जाती। और ठीक उसी प्रकार हम अपने भारत देश की भी बात करेंगे तो ऐसा नहीं है कि जितनी ऊर्जा की खपत की जा रही है वो सभी के द्वारा एक समान की जाए, इसमें भी बहुत अधिक असमानता जो है वो देखने को मिलती है। तो हम देखेंगे कि भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका दोनों में जो मध्यम और अमीर वर्ग के लोग हैं उनके द्वारा ये ऊर्जा या संसाधनों की जो खपत है वो बहुत अधिक मात्रा में की जाती है और उसकी तुलना में जो जनजाति या सुदूर अंचल के जो क्षेत्र हैं या जो गरीब परिवार हैं उनके द्वारा इस ऊर्जा या संसाधनों का प्रयोग बहुत कम किया जाता है। और इसीलिए तो गांधी जी ने कहा था कि यहाँ पर जितने भी लोग हैं, इस धरती पर जितने भी लोग हैं, उनके उपयोग के लिए पर्याप्त संसाधन उपलब्ध है, लेकिन किसी के लालच को पूरा करने के लिए संसाधन हमारे पास बिल्कुल भी उपलब्ध नहीं है। और अब इन सभी बातों को देखते हुए एक बात तो स्पष्ट हो जाती है कि गरीबी और किसी स्थान की जनसंख्या वृद्धि में कोई ना कोई एक संबंध तो है ही। और इसी में हम बात करते हैं, में बुखारेस्ट में एक सम्मेलन जो हुआ था उसमें ये बात जो है वो रखी गई थी कि विकास ही जो है वो असली गर्भ निरोधक है। मतलब कि कोई क्षेत्र या देश जो है वो जितना अधिक विकास करता है, विकास कर रहा है, मतलब कि हम देखेंगे वहाँ पर शिक्षा और स्वास्थ्य से संबंधित शिक्षा और स्वास्थ्य का स्तर जो है वो बहुत उच्च होगा। और वहाँ पर जो उस कंडीशन में जो लोग रहते हैं या उस स्तर के जो लोग होते हैं, वो ये चाहते हैं कि वो अपनी संतान को कम संतान रखें और सभी संतानों को एक बेहतर जीवन जो है, बेहतर जीवन स्तर दे पाएँ, अच्छी शिक्षा दे पाएँ, अच्छी स्वास्थ्य सुविधाएँ दे पाएँ, एक अच्छा रोजगार उन्हें मिल पाए जिसके कारण। और इसी सोच के कारण हम देखेंगे कि जितने भी विकसित देश हैं वहाँ पर जनसंख्या हमें कम मिलती है, क्योंकि विकास ही उसमें गर्भ निरोधक का काम कर रहा है। लेकिन आ, हम दूसरी जगह देखेंगे जितने भी विकासशील देश हैं या जो गरीब देश हैं, हाँ, वहाँ पर जो लोग गरीब होते हैं, चूँकि उनकी आय का स्तर बहुत निम्न होता है और निम्न आय स्तर के कारण वो अच्छी शिक्षा या स्वास्थ्य सुविधाएँ नहीं ले पाते। तो हम अपने आसपास ही समाज में देखेंगे तो देखते हैं कि जो गरीब तबके के लोग रहते हैं या जो लेबर क्लास के लोग रहते हैं, चूँकि उनके पास आय के आय के साधन बहुत कम होते हैं, वो अच्छी एक अच्छा जीवन स्तर नहीं ले पाते, जिसके कारण ना वो शिक्षा प्राप्त करते हैं, ना ही वो स्वास्थ्य से संबंधित बेहतर सुविधाएँ ले पाते हैं। और आय के सीमित साधनों के कारण वो अपने परिवार के आकार को बढ़ाते हैं। उन्हें लगता है कि जितने बच्चे पैदा होंगे या हमारे जितने बच्चे होंगे या परिवार का आकार जितना बड़ा होगा, उनको लगता है उतने ही हैंड्स जो हैं वो उनके इनकम का सोर्स होंगे। मतलब हम सामान्य इसमें ही देखते हैं कि लगभग 18 साल, 17 साल, 18 साल के बच्चे भी हो जाते हैं तो वो माता-पिता के साथ खेत खेतों में मजदूरी करने के लिए निकल जाते हैं या कोई भी घरेलू कार्य करने के लिए। तो यही कारण है कि उन्हें लगता है कि जितने हैंड्स होंगे वो उनके इनकम का उतने ही उतना ही अधिक सोर्स लेकर आएँगे और जिसके कारण वो अपने परिवार के आकार को बढ़ाते हैं। लेकिन अशिक्षा के कारण या कम शैक्षणिक स्तर के कारण वो इस बात को नहीं सोच पाते कि परिवार का आकार बड़ा होगा तो उसके लिए उन्हें खाद्यान्न से संबंधित, शिक्षा से संबंधित और स्वास्थ्य संबंधित सुविधाएँ भी तो उन्हें उपलब्ध करानी होंगी और जो कि उन्हें वो बहुत अच्छी स्थिति में नहीं दे पाएँगे। तो आ, कम शैक्षणिक स्तर के कारण वो इस बात तक आ, उनकी सोच नहीं जा पाती है और वो सिर्फ परिवार के आकार को बड़ा करते हैं। तो इन सबसे निष्कर्ष ये निकलता है कि हम जिसकी भी बात करें, मतलब जनसंख्या के अधिक होने से किसी भी देश में यदि हम बात करें जनसंख्या वृद्धि की और अगर हम उसे गरीबी से संबंधित कर रहे हैं या वहाँ पर लोगों के जीवन स्तर की बात कर रहे हैं, तो ये बात हमें बहुत अच्छी तरह से पता होनी चाहिए कि किसी भी देश में जो वहाँ पर मिलने वाले संसाधन हैं और वहाँ पर जितनी भी आय होती है उन सभी का जो है उस देश की जितनी जनसंख्या है उसमें सभी को एक समान रूप से लगभग अधिक से अधिक समान वितरण जो है वहाँ पर किया जाना चाहिए, जिससे सभी लोग शिक्षित हो पाएँ, अच्छी शिक्षा और स्वास्थ्य संबंधित सुविधाएँ वो ले पाएँ और सभी का जीवन स्तर जो है वो अच्छा रहे। तो ये सारी जो समस्याएँ हैं वो खुद ही खुद ब खुद जो है वो समाप्त हो जाएँगी या इसे हमें फेस नहीं करना पड़ेगा। लेकिन इसके लिए हमें इसे आवश्यक रूप से ध्यान में रखना होगा कि सभी देश में आय का अधिक से अधिक समान वितरण किया जाए। अब राष्ट्रीय जनसंख्या नीति। बच्चों, पहले भी हमने चर्चा की है कि जनसंख्या, बढ़ती जनसंख्या जो है वो ठीक है, गरीबी के लिए एक महत्वपूर्ण कारक है, लेकिन हम कहते हैं कि विकास, हमने चर्चा भी की थी कि विकास ही जो है वो असली गर्भ निरोधक है। मतलब कि जब हम चर्चा कर रहे हैं तो मायने ये नहीं रखता कि हमें जनसंख्या को ठीक है, हमें जनसंख्या में स्थिरता लाकर हम जनसंख्या को स्थिर करके हम एक उचित माहौल जो है वो तैयार कर सकते हैं, जिसमें हम उस जनसंख्या को सामाजिक और सांस्कृतिक और साथ ही साथ आर्थिक उनकी जो आवश्यकताएँ हैं उन सबको पूरा कर सकते हैं। तो इम्पॉर्टेंट ये नहीं होता कि जनसंख्या कितनी है या कितनी मात्रा में निवास कर रही है, जो संसाधनों का कितना उपभोग कर पाएगी या उपयोग कर पाएगी। इससे भी अधिक महत्वपूर्ण ये होता है कि हमारे पास जितनी जनसंख्या उपलब्ध है वो कितनी कुशल और कितनी स्वस्थ होने के साथ-साथ कितनी उत्पादक जनसंख्या जो है वो हमारे देश में निवास करती है। और इसीलिए हमारे पास जितनी अधिक मात्रा में स्वस्थ और कुशल जनसंख्या होगी, हम देश के विकास को उतना ही अधिक सुचारू रूप से चला पाएँगे। तो आवश्यकता इस बात की है कि हमारे पास जितनी जनसंख्या है हम उन्हें बहुत ही अधिक संभाल कर और सहेज कर रखें। और इसीलिए इस बात की आवश्यकता महसूस की जाती है कि हमारे देश में जितनी जनसंख्या है उनके लिए एक जनसंख्या नीति बनाई जाए और उस जनसंख्या नीति के तहत हम अपने देश की जनसंख्या को स्थिर करते हुए अलग-अलग कार्यक्रम के माध्यम से अपनी जनसंख्या को स्थिर बनाएँ और उसके विकास के लिए कार्यक्रम जो हैं वो तय किए जाएँ। तो इसी संदर्भ में देखते हैं कि हमारे भारत में भी जो इतनी विशाल जनसंख्या रहती है तो ये आवश्यकता महसूस की गई कि इस जनसंख्या के लिए एक उचित पॉलिसी, एक उचित नीति जो है, जिसे हम एनपीपी नेशनल पॉपुलेशन पॉलिसी के नाम से जानते हैं, राष्ट्रीय जनसंख्या नीति, इसका निर्माण किया गया। तो आइए हम बात करते हैं इसी राष्ट्रीय जनसंख्या नीति पर कि ये क्या है और इसके महत्वपूर्ण उद्देश्य कौन-कौन से हैं। राष्ट्रीय जनसंख्या नीति।
परिवारों के आकार को सीमित रखकर एक व्यक्ति के स्वास्थ्य एवं कल्याण को सुधारा जा सकता है, क्योंकि परिवार में सीमित सदस्य के लिए हम बेहतर शिक्षा और स्वास्थ्य सुविधाएँ उपलब्ध करा सकते हैं। और इसी बात को ध्यान में रखते हुए भारत सरकार ने उन्नीस सौ बावन में एक व्यापक परिवार नियोजन कार्यक्रम की शुरुआत की। ये परिवार कल्याण कार्यक्रम जिम्मेदार तथा सुनियोजित पितृत्व को बढ़ावा देने के लिए कार्यरत है। राष्ट्रीय जनसंख्या नीति 2000 कई वर्षों के नियोजित प्रयासों का परिणाम है। इस नीति के आ, कुछ प्रमुख उद्देश्य हैं, जैसे 14 वर्ष से कम आयु के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा प्रदान करना, दूसरा शिशु मृत्यु दर को प्रति 1000 में 30 से कम करना, व्यापक स्तर पर टीकारोधी बीमारियों से बच्चों को छुटकारा दिलाने के लिए कार्य करना और लड़कियों की शादी की उम्र बढ़ाना, और इसके साथ ही साथ परिवार नियोजन के लिए एक नीतिगत ढांचा प्रदान करना राष्ट्रीय जनसंख्या नीति के प्रमुख उद्देश्य हैं। बच्चों, इस पूरी कक्षा में हमने विस्तार से चर्चा की कि आ, हमारे देश की जनसंख्या कितनी है, उसका आकार कैसा है, आ, उसका वितरण कैसा है और उस जनसंख्या से संबंधित अलग-अलग विशेषताओं पर। और इन विशेषताओं पर जब हमने बात की तो उनके महत्व के साथ-साथ बहुत सारी जो समस्याएँ हैं उस, उसको भी हमने देखा। जैसे जनसंख्या वृद्धि के संदर्भ में हमने देखा कि अब हम चीन से भी आगे निकल गए हैं। जब हमने लिंगानुपात पर बात की तो भी हमने देखा कि लिंगानुपात के मामले में हमारे भारत की जो स्थिति है वो बहुत ही चिंतनीय है। तो कुछ ऐसे ही बहुत सारे महत्वपूर्ण पहलुओं जैसे साक्षरता पर चर्चा की। तो इस जनसंख्या की इन विशेषताओं पर इतनी विस्तार से चर्चा करने के बाद हमारा ये निष्कर्ष निकलता है कि हमारी जनसंख्या इतनी विशाल तो है, लेकिन हमें इसे बहुत ही ज़्यादा सहेज कर रखना होगा। और सहेज कर रखने से तात्पर्य हमारा ये है कि हमारी जनसंख्या की इस विशेषता में जो हमें कमियां नज़र आती हैं तो शासन का उत्तरदायित्व तो है ही, और इसके साथ ही साथ हम सभी का उत्तरदायित्व है कि इसके लिए हम सब बढ़ चढ़कर आगे आए। आ, सब आ, जो शासन के द्वारा चलाए जा रहे कार्यक्रम हैं उनमें हम अपनी भागीदारी सुनिश्चित करें और जनसंख्या के विकास के साथ साथ आ, अपने देश के इस विकास में हमारी समान रूप से सहभागिता हो, तभी आ, इतने सारे जो कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं जनसंख्या के विकास के लिए या देश, देश के विकास के लिए, ये सभी तभी जो है वो सही दिशा में और सही मात्रा में सफल हो पाएंगे।
ये जो आज हमने अध्याय पढ़ा, चैप्टर जो हमने पढ़ा है, तो बच्चों आपको परीक्षा के दृष्टिकोण से तैयार करना होगा। इसमें बहुत से छोटे प्रश्न बनते हैं और बड़े प्रश्न बनते हैं। तो जब हम छोटे प्रश्नों की बात करते हैं, जैसे ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में आपसे पूछा जा सकता है कि पहली संपूर्ण जनगणना कब हुई, या जनगणना की परिभाषा दीजिए, या फिर आपसे पूछा जा सकता है भारत का लिंगानुपात कितना है, या भारत की साक्षरता का प्रतिशत कितना है, भारत में सर्वाधिक और सबसे कम लिंगानुपात और सर्वाधिक या सबसे कम साक्षरता का प्रतिशत कहाँ पर मिलता है, है ना, विश्व की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत भारत में निवास करता है, या फिर आपसे छत्तीसगढ़ की कुल जनसंख्या के बारे में पूछा जा सकता है। तो ये तो इतने सारे प्रश्न जो हैं वो आपके ऑब्जेक्टिव टाइप में बनते हैं। साथ ही साथ जैसे जनसंख्या वृद्धि की हमने बात की तो वृद्धि दर का प्रतिशत आपसे पूछा जा सकता है, या फिर लाख में या करोड़ संख्या के रूप में आपसे ये प्रश्न ऑब्जेक्टिव टाइप में पूछा जा सकता है। इसी को जब आपको छोटे प्रश्नों के रूप में तैयार करना होगा तो छोटे प्रश्न में जैसे जनगणना की परिभाषा दीजिए, या फिर आ, कहा जा सकता है जनसंख्या के आ, वितरण को प्रभावित करने वाले कुछ एक या दो पॉइंट आपको दे देंगे जिन्हें आपको आ, विस्तार से वर्णन करना होगा। फिर ऐसे पूछा जा सकता है कि जनसंख्या वृद्धि क्या है और जनसंख्या वृद्धि को प्रभावित करने वाले कौन-कौन से कारक हैं। अब जब हम बड़े प्रश्नों की बात करें तो बड़े प्रश्नों के रूप में आपसे पूछा जा सकता है कि जनगणना की परिभाषा देते हुए जनसंख्या वितरण क्या है और भारत में जनसंख्या वितरण को समझाइए। या फिर आपसे पूछा जा सकता है कि जनसंख्या वितरण और घनत्व को कौन-कौन से कारक जो हैं वो प्रभावित करते हैं। भारत में जनसंख्या घनत्व के विभिन्न क्षेत्रों के बारे में पूछा जा सकता है, या लिंगानुपात के लिंगानुपात में भी हमें असमानता देखने को मिलती है, तो लिंगानुपात के विभिन्न क्षेत्र, उच्च लिंगानुपात, मध्यम लिंगानुपात या निम्न लिंग, लिंगानुपात के क्षेत्र आपसे पूछे जा सकते हैं। या जनसंख्या वृद्धि या परिवर्तन लाने वाले जो तत्व हैं, जिसमें हमने पढ़ा था जन्म दर, मृत्यु दर और प्रवास, तो इन सभी के बारे में आपको बताना होगा कि जन्म दर क्या है, मृत्यु दर क्या है, प्रवास क्या है। हाँ, जब हम प्रवास की बात कर रहे हैं तो प्रवास से भी आ, इस टॉपिक से भी आपके प्रश्न बनते हैं, छोटे प्रश्न, जैसे प्रवास क्या है और कितने प्रकार के होते हैं, या फिर आपसे सिर्फ पूछा जा सकता है कि आंतरिक प्रवास क्या है या अंतर्राष्ट्रीय प्रवास क्या है। फिर यदि आपको इसको बड़े प्रश्न के रूप में पूछा तो प्रवास क्या है और प्रवास को विस्तार से समझाइए और इसके प्रकारों का वर्णन किया कीजिए करके अगर आपसे पूछा जाता है तो आपको पहले प्रवास की परिभाषा देनी होगी, प्रवास क्या है, फिर इसके दोनों प्रकारों को और इन दोनों प्रकारों को फिर विस्तार से आपको उदाहरण देते हुए समझाना होगा कि आंतरिक प्रवास उसके उदाहरण देने होंगे और फिर मतलब देश के अंदर होने वाला आंतरिक प्रवास और जब अंतर्राष्ट्रीय प्रवास तो देश के बाहर दूसरे देश में जो व्यक्तियों का आना जाना होता है, उस प्रवास को आपको उदाहरण देते हुए समझाना होगा। हाँ, अब जब हम जनसंख्या वृद्धि के बारे में आपसे पूछा जाएगा कि जनसंख्या वृद्धि क्या है, स्वतंत्रता के बाद से लेकर अब तक जनसंख्या वृद्धि की प्रतिशत को समझाइए या जनसंख्या वृद्धि में होने वाले परिवर्तन को समझाइए, तो आपको एक तालिका के माध्यम से और ग्राफ के माध्यम से आपको उस उत्तर को समझाना होगा और साथ ही साथ उस दौरान, उस समय अवधि के दौरान जो जनसंख्या वृद्धि में परिवर्तन हुए हैं, मतलब कब कम हुई है, कब स्थिर रही है और कब उसमें गिरावट की स्थिति देखने को मिली, तो इसके कारणों को भी आपको समझाना होगा। और जब जनसंख्या वितरण और घनत्व की बात की जाएगी तो आपको मानचित्र के साथ, भारत के मानचित्र में उच्च घनत्व, मध्यम घनत्व और निम्न घनत्व वाले राज्यों को अलग संकेतों के माध्यम से समझाना होगा और साथ ही साथ वितरण को भी आपको बिना मानचित्र के ये उत्तर, जनसंख्या वितरण का उत्तर आपको नहीं देना है। तो इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए आपको परीक्षा के दृष्टिकोण से भी इस चैप्टर को तैयार करना होगा।